1985 में इटली के मशहूर कलाकार जियोवनी ब्रागोलिन ने एक रोते हुए बच्चे की तस्वीर बनाई ये पेंटिंग काफी मशहूर हुई और लोगों ने इनकी पेंटिंग्स को लेकर घरों में सजाना शुरू कर दिया कहते हैं कि ये पेंटिंग जिधर भी लगाई गई वहां अचानक आग लगनी शुरू हो गई पहले UK फिर यूरोप से भी पेंटिंग वाले घरों में आग लगने की खबर आने लगी जिस पेंटर ने इसे बनाया था उसका भी स्टूडियो आग में जल कर खाक हो गया दसन अखबार की एक रिपोर्ट के अनुसार आग बुझाने गए फायर फाइटर्स ने इस बात का खुलासा किया कि वह जिस भी घर में आग बुझाने जाते वहां ये पेंटिंग मौजूद रहती थी क्राइंग बॉई की पेंटिंग हर उस घर में मिली जहां आग लगी होती थी घर का सारा सामान जल गया होता था लेकिन किसी भी घर में ये पेंटिंग नहीं जली